बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am Mohammad Sajid Zahoor. Students, आज के लेक्चर में हम Subspaces के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो uh, सबसे पहले हम इसकी Definition को देखते हैं कि Subspace क्या होती है। तो स्टूडेंट्स, अगर हमारे पास वी कोई भी वेक्टर स्पेस है और डब्ल्यू कोई भी हमने सबसेट ले लिया वी का, ठीक है, वी कोई भी वेक्टर स्पेस है और डब्ल्यू जो है वो वी का सबसेट है, तो देन हम इस डब्ल्यू को उस वक्त Subspace ऑफ वी बोलेंगे अगर W itself a vector space over K। Means कि अगर डब्ल्यू भी, जैसे वेक्टर स्पेस की हमने लास्ट टाइम लास्ट लेक्चर में हमने कुछ कंडीशंस पढ़ी थी, तो हमने कहा कि ये डब्ल्यू वी का कोई भी सबसेट है तो ये डब्ल्यू हमारा उस वक्त Subspace होगा अगर डब्ल्यू इटसेल्फ जो है वो हमारे पास वेक्टर स्पेस हो जाए। मींस के वेक्टर स्पेस की वो वाली सारी कंडीशंस जो वी पे होल्ड करती हैं वही सारी कंडीशंस अगर डब्ल्यू पे भी होल्ड करे तो देन हम इस डब्ल्यू को Subspace बोलेंगे वी की, ठीक है। Then we say that W is a subspace of V, ठीक है स्टूडेंट्स। एक तो ये हमारे पास एक जनरल सी Definition है Subspace की। इसके अलावा हमारे पास एक और Definition मौजूद है Subspace की जो कि ये थ्योरम 4.2 की शेप में हमें ये हमारे पास है, ठीक है। तो ये भी हम डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि हमने नेक्स्ट जो क्वेश्चन जितने भी सॉल्व करने हैं उसमें हमने ये ज़्यादातर 4.2 Definition को ही अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये Definition हमारे पास क्या है, इसमें भी अगर डब्ल्यू हमारे पास कोई भी वी की Subspace है, वी कोई भी वेक्टर स्पेस है, अगर डब्ल्यू इसकी कोई भी Subspace है, कोई भी सबसेट है इसका, सॉरी, तो इस डब्ल्यू को हम Subspace उस वक्त बोलेंगे अगर हमारे पास ये टू कंडीशंस हैं, अगर ये फुलफिल हो जाएं। स्टूडेंट्स फर्स्ट कंडीशन ये है कि हमारा जो ज़ीरो वेक्टर है ये डब्ल्यू को बिलोंग करना चाहिए। ज़ीरो वेक्टर का मतलब इधर हमारे पास ये है, सिंपली ज़ीरो वेक्टर का मतलब इधर आपके पास ये होगा कि this is zero is a vector and zero vector is belongs to W, ठीक है। तो ज़ीरो वेक्टर के अंदर एलिमेंट्स कौन से होते हैं, अगर आप आर क्यूब की बात करेंगे तो ज़ीरो वेक्टर आपके पास ये कुछ इस तरह का ये वेक्टर होगा। मतलब हमने किसी भी सबसेट को अगर Subspace प्रूव करना है तो उसके लिए हमने सबसे पहला काम क्या चेक करना है कि ज़ीरो वेक्टर जो है वो उस स्पेस को बिलोंग करना चाहिए। अगर ज़ीरो वेक्टर उस स्पेस को बिलोंग नहीं करेगा तो वो वाली स्पेस हमारे पास Subspace नहीं होगी। इसकी सेकंड कंडीशन है, सेकंड कंडीशन के लिए हमने डब्ल्यू को Subspace प्रूव करना है ना, तो और वी जो है ये हमारी वेक्टर स्पेस है किसी भी फील्ड के पे, तो जिस सेट को हमने वेक्टर स्पेस प्रूव करना होता है हम उसमें से टू वेक्टर्स लेते हैं। ये मैंने इसमें से यू और we to vectors लिए हैं और के ये मैंने कोई भी स्केलर ले लिया इस के फील्ड से, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इधर हम हम डब्ल्यू को प्रूव करना चाह चेक करना चाह रहे हैं कि ये Subspace है या नहीं, तो इसके लिए आपने जिस सेट को Subspace प्रूव करना होता है उसमें से हमने कोई भी टू आर्बिट्रेरी वेक्टर्स लेने हैं।
ठीक है। अब इसकी जो सेकंड कंडीशन है ना, जो ये सेकंड कंडीशन में भी इसके भी आगे, अ, अ, टू पार्ट्स हैं। जो हमारे पास सेकंड कंडीशन है उसके भी अगेन टू पार्ट्स हैं हमारे पास। तो इसका फर्स्ट पार्ट ये है कि ये जो मैंने u और v ये w में से टू वेक्टर्स लिए थे ना, तो ये u और v टू वेक्टर्स मैंने लिए w में से, इन दोनों का सम जो है वो भी w को बिलोंग करना चाहिए। और के u या u हमारे पास क्योंकि v, v का, अ, सॉरी w का एलिमेंट है और k जो है ये हमारे पास इस k स्पेस का एलिमेंट है, तो स्केलर की इस वेक्टर के साथ जो प्रोडक्ट है वो भी इस w को बिलोंग करनी चाहिए। तो ये टू कंडीशंस हैं हमारे पास सब स्पेस की। First condition zero vector belong करना चाहिए और सेकंड कंडीशन में जो टू इसकी अगेन कंडीशंस हैं वो ये वाली दोनों होल्ड करनी चाहिए। या स्टूडेंट्स, ये जो हमारे पास ये वाली टू कंडीशंस हैं तो, अ, अ, सम ऑथर्स ने इन टू कंडीशंस को कंबाइन करके लिखा हुआ है, ठीक है। इन्हीं टू कंडीशंस को कंबाइन करके हम इसकी सिंगल कंडीशन बना सकते हैं। वो सिंगल कंडीशन आपकी कुछ इस तरह से है, alpha U plus beta V belongs to W, ठीक है। कुछ ऑथर्स ने कुछ बुक्स पे ये इस तरह से लिखा हुआ है कि alpha U plus beta V belongs to W. इसमें अल्फ़ा और बीटा जो है, यू और वी जो है ये दोनों वेक्टर्स हैं और अल्फ़ा और बीटा जो है ये दोनों हमारे पास स्केलर्स हैं जो कि के को बिलोंग करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो, अ, कुछ बुक्स पे उसने ये, ये दोनों कंडीशन को इस तरह से सेपरेटली लिखा हुआ है और कुछ पे इन दोनों को कंबाइन करके लिखा हुआ है। तो ये दोनों ठीक है, आप इन दोनों में से जो आपको इजी लगे आप वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हमारे पास सिंपल सब स्पेस की Definition है। अ, और इसके अलावा ये कुछ, अ, ट्रिवियल और नॉन ट्रिवियल Subspaces के बारे में मैंने इधर लिखा हुआ है कि हमारे पास जो भी वेक्टर स्पेस वी इटसेल्फ होती है ना, मतलब वी कोई भी वेक्टर स्पेस है तो ये इस ये इटसेल्फ वेक्टर स्पेस और एक ज़ीरो सेट, ये हमारे पास एक ज़ीरो सेट है, ठीक है, ज़ीरो वेक्टर, ज़ीरो वेक्टर और वी स्पेस इटसेल्फ, ये दोनों हमारे पास ट्रिवियल Subspaces कहलाती हैं, ठीक है। जो कोई भी वेक्टर स्पेस वी इटसेल्फ और ज़ीरो सेट, ये दोनों वे-, ये दोनों Subspaces होती हैं और इन दोनों Subspaces को हम ट्रिवियल Subspaces कहते हैं। स्टूडेंट्स, किसी भी वेक्टर स्पेस में, अ, अगर इन दो Subspaces के अलावा ज़ीरो सेट और vector V itself, vector space V itself, इन दोनों के अलावा अगर कोई और भी सब स्पेस एग्जिस्ट करे तो उस सब स्पेस को हम नॉन ट्रिवियल सब स्पेस बोलेंगे। सिंपली इसमें आप ये कह सकते हैं कि जो भी वेक्टर स्पेस वी इटसेल्फ और ज़ीरो सेट, ये दोनों आपके पास ट्रिवियल Subspaces होती हैं और इनके अलावा बाकी जो भी सब स्पेस होगी वो हमारे पास नॉन ट्रिवियल सब स्पेस होगी। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद हम Subspace की कुछ examples हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें फर्स्ट example में स्टूडेंट देखें, हमारे पास एक सेट दिया गया है U, U is equal to A B C. U को हमने कुछ इस तरह से डिफाइन किया, हमने कहा कि यू के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं, इन एलिमेंट्स मतलब जितने भी इसके अंदर हैं, ये ये यू के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उसकी तीनों की एंट्रीज जो है वो हमारे पास सेम है। मतलब कि यू के अंदर जितने भी ट्रिपलेट मौजूद हैं तो इनमें ये तीनों एलिमेंट्स जो हैं ये हमारे तीनों सेम होंगे। हमने इसमें इसको प्रूव करना है कि ये यू जो है ये आर क्यूब की Subspace है, ठीक है। तो इसको आर क्यूब के Subspace प्रूव करने के लिए हमारे पास Subspace की वो थ्री कंडीशंस हैं, उसको हम चेक करेंगे। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट कंडीशन हम इधर से क्लियरली चेक कर सकते हैं कि ज़ीरो वेक्टर जो है हमारा वो इसको यू को बिलोंग कर रहा है, क्योंकि ज़ीरो वेक्टर हमारा ये था ना ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो इसमें आप अगर देखें तो इसके ये तीनों एलिमेंट्स जो हैं ये इक्वल हैं। मतलब यू हमारे पास एक ऐसी स्पेस है जिसके अंदर ये तीनों एलिमेंट जो हैं ये इक्वल होते हैं। तो ये चीज़ आपका ज़ीरो वेक्टर जो है वो इसको ईजीली बिलोंग कर रहा है। इसके बाद जो इसकी सेकंड कंडीशन है, सेकंड कंडीशन में हमने क्योंकि इस यू को Subspace प्रूव करना है तो हमने इस यू में से टू वेक्टर्स लेने हैं। तो मैंने ये यू और वी ये टू वेक्टर्स ले लिए इस यू में से। अब ये यू क्या चीज़ है हमारे पास, यू हमारे पास एक ऐसा सेट है जिसके अंदर तीनों एलिमेंट्स जितने भी वेक्टर्स होंगे वो तीनों एंट्रीज उनकी सेम होंगी। तो इधर यू भी क्योंकि इस यू को बिलोंग कर रहे हैं तो इसलिए यू की एंट्रीज हमारे पास क्या होंगी, ये तीनों सेम एंट्रीज होंगी। चलिए मैं इन एंट्रीज को डिनोट कर लेता हूँ ए के साथ। और ये जो वी वेक्टर है हमारे पास, वी में भी क्योंकि सारी एंट्री सेम होंगी और इसको मैं डिनोट कर लेता हूँ बी वेक्टर के साथ, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब आप जो इसकी फर्स्ट कंडीशन, सेकंड का जो फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट कंडीशन थी हमारे पास वो ये थी कि हमने इन दोनों को सम करना है। तो आप इन दोनों को अगर ऐड करें तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, A plus B, A plus B and A plus B. तो स्टूडेंट्स ये आपके पास जो सम आ गए इन दोनों का सम में भी आप देखें तो ये तीनों हमारे पास वेक्टर्स जो हैं वो इक्वल आ गए हैं, ठीक है। इधर तीनों वेक्टर्स इक्वल आ गए हैं तो दैट्स मीन कि ये u प्लस वी हमारा किसको बिलोंग कर रहा है, यू इस you set को बिलोंग कर गया, ठीक है। इसी की जो सेकंड कंडीशन थी ये इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। इसी का सेकंड पार्ट क्या था कि अगर हम इस यू को किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करें, मीन्स कि अगर आपके पास यू है ये आपके पास इक्वल है ए के, ठीक है, ये है, और के हमारे पास कोई भी स्केलर है जो कि इसके फील्ड को बिलोंग कर रहा है, तो इन दोनों के अगर आप प्रोडक्ट ले लें के यू, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा के ए एंड के ए और के ए। तो इसमें भी आप देखेंगे ये थ्री एंट्रीज आपकी सेम है तीनों, तो इधर से हम ये कह सकते हैं इजीली कि this is also belongs to U. तो हेंस आपके पास जो Subspace की जो ऑल कंडीशंस थी वो इस पे फुलफिल हो गई हैं, तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि यू हमारे पास, ये यू हमारे पास क्या होगा, subspace of R cube होगा, ठीक है। इधर हम इसको कह सकते हैं कि hence U is subspace of R cube, ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि इस पर ये तीनों कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई थी। इसी तरह से आपके पास एक और example है कि हम, इसमें वो ये कह रहा है कि आप आर क्यूब में से कोई भी प्लेन लें तो वो प्लेन जो है हमारे पास वो Subspace होगी, ठीक है स्टूडेंट। तो प्लेन आर क्यूब पहले तो ड्रॉ कर लेते हैं। आर क्यूब असल में हमारे पास ये स्पेस होती है, ठीक है, इसको मैंने एक्स वाई और जी कह दिया, इसके अंदर एक्स, ये हमारे पास आर क्यूब है। तो इसमें वो कहता है कि आप कोई भी प्लेन ले लें, तो इसमें आर क्यूब के अंदर थ्री प्लेन्स हैं, Y Z plane, X Z plane, X Y plane, और इसके अलावा इसकी अप साइड पे भी कुछ होगी प्लेन्स, ठीक है। तो इनमें से वो कहता है कि आप कोई भी प्लेन ले लें, वो प्लेन जो है हमारे पास Subspace होती है। तो स्टूडेंट्स अगर मैं इस वाई और जी प्लेन की बात करूँ तो इसमें ये इसका ओरिजिन है, ये, ये अगर हम इस पार्ट की बात करें, इस वाई जी प्लेन की, ये इस हिस्से की अगर मैं बात करूं तो इसमें हमने अब क्या करना है, इसमें ज़ीरो वेक्टर चेक करना है और इसमें हमने टू वेक्टर्स का सम जो है वो इसी प्लेन को बिलोंग करना चाहिए और स्केलर प्रोडक्ट जो है वो भी इस प्लेन को बिलोंग करनी चाहिए। तो फिर हम इस प्लेन को क्या कह देंगे कि ये Subspace ऑफ आर क्यूब है। तो स्टूडेंट इसमें आप देखें ये इसका ओरिजिन है, तो मींस के जीरो वेक्टर, ये जीरो वेक्टर है, तो जीरो वेक्टर इस Y Z plane, X Z plane और ये तीनों प्लेन्स में ही जीरो वेक्टर बिलोंग कर रहे हैं। मींस के ये पहले फर्स्ट कंडीशन जो है हमारी वो तो इधर इजीली फुलफिल हो गई है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इधर आप ये लिख देंगे कि clearly, clearly zero vector, zero vector belongs to Y Z plane, ठीक है स्टूडेंट। मैं इधर वाई जी प्लेन को डिस्कस कर रहा हूँ, आप लोग इसको आ, कोई और प्लेन को भी डिस्कस कर सकते हैं क्योंकि हमने एनी प्लेन की बात करें तो ये सब प्लेन्स के लिए ये चीज़ हमारी होल्ड करेगी। इसके बाद सेकंड कंडीशन, आप इसमें स्टूडेंट्स अगर आप इजीली देखें कि अगर ये हमारे पास कोई you vector है, ये हमारे पास कोई वी वेक्टर है, ये मैंने टू वेक्टर्स ले लिए, ये you vector है, ये वी वेक्टर है, कोई भी इस वाई जी प्लेन के अंदर। तो अब स्टूडेंट्स ये अंडरस्टूड है कि वाई जी प्लेन में से आप कोई भी टू वेक्टर्स लेंगे और उन दोनों का आप सम लेंगे, ये वाला इन दोनों का सम आएगा, तो ये सम भी इसी प्लेन को ही बिलोंग करेगा। अगर आप इस वाई जी प्लेन में से कोई भी टू वेक्टर्स ले रहे हैं तो उनका सम जो है वो भी इसी प्लेन को बिलोंग करेगा। मीन्स you plus we जो है this is belongs to Y Z plane. और सिमिलरली अगर आप इसको किसी भी स्केलर मल्टीप्लाई, स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं किसी भी वेक्टर को, तो वो भी आपका इसी प्लेन को ही बिलोंग करेगा। तो स्टूडेंट्स इधर से हम ये कह सकते हैं कि ये आर क्यूब में आप कोई भी अगर प्लेन ले लें तो वो भी हमारे पास क्या होगी, आर क्यूब की ही Subspace होगी, ठीक है। तो इधर आप इसको कह सकते हैं कि hence Y Z plane is a subspace of R cube, ठीक है। तो इधर से हम कह सकते हैं कि वाई जी प्लेन जो है वो भी आर क्यूब की Subspace है। तो, अ, स्टूडेंट्स लास्ट पे एक और example है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि अगर हमारे पास W कोई, अ, Subspace, अ, W कोई भी सेट है, सब सेट है आर क्यूब का, और W क्या है, ये कुछ इस तरह का है कि W के अंदर वो कहता है कि वो सारे इस तरह के इसके अंदर वेक्टर्स हैं जिनकी फर्स्ट एंट्री क्या होगी, पॉजिटिव होगी, वो ग्रेटर और इक्वल टू ज़ीरो होगी, ठीक है। अब हमने W के अंदर इस तरह के एलिमेंट्स हैं जिनकी फर्स्ट एंट्री जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो भी होगी, ग्रेटर देन ज़ीरो भी हो सकती है या फिर इक्वल टू ज़ीरो भी हो सकती है। तो स्टूडेंट्स इसमें हम फर्स्ट कंडीशन अगर Subspace की चेक करें, ज़ीरो वेक्टर फर्स्ट कंडीशन है हमारी, तो ज़ीरो वेक्टर ये क्या आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो। तो इसमें बाकी दोनों एंट्रीज पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इधर ए बी और सी एंट्री पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ये सेम भी हो सकती हैं, ये पॉजिटिव भी हो सकती हैं, ये नेगेटिव भी हो सकती हैं, ये वाली दोनों एंट्री कुछ भी आ सकती हैं, लेकिन फर्स्ट एंट्री जो है ये एक तो पॉजिटिव होगी, दूसरा ये ज़ीरो के इक्वल हो सकती है या ये ज़ीरो से ग्रेटर हो सकती है। तो ये ज़ीरो वेक्टर तो इजीली हमारा इस W को बिलोंग कर गया। अब इसकी सेकंड कंडीशन, सेकंड में भी आपके पास इसकी जो, अ, इसका फर्स्ट पार्ट है वो ये कहता है कि आप U में से W में से कोई भी टू वेक्टर्स लेंगे और उन, अ, टू वेक्टर्स को, अ, सम अप करेंगे तो, अ, वो भी हमारा इजीली इसको बिलोंग कर जाएगा, ठीक है। तो इसमें अगर आप चेक करें, मैंने इसमें से you vector, अ, ले लिया कोई भी, आप जनरल इसमें से कोई भी वेक्टर ले लें, पर्टिकुलर कोई भी वेक्टर्स ले लें, इसमें फर्स्ट एंट्री का जस्ट आप लोगों ने देखना है। फर्स्ट एंट्री मैंने टू ले ली, पॉजिटिव ले ली और दूसरा ग्रेटर देन ज़ीरो ले ली, बाकी आप दोनों एंट्रीज जो मर्जी ले लें, माइनस वन और फाइव, ठीक है। और we vector जो लेना है इसमें भी फर्स्ट एंट्री आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए और बाकी दोनों एंट्रीज आप जो मर्जी ले लें। तो स्टूडेंट्स इन दोनों का सम आप इधर लें तो u प्लस we हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री वन एंड टू। तो इसमें फर्स्ट एंट्री आपकी ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो मीन्स कि ये सम हमारा किसको बिलोंग कर गया, W को, ठीक है। अब इस, इसकी सेकंड की जो, ए, सेकंड कंडीशन थी उसको देखें, उसमें हमारे पास क्या था कि स्केलर हम कोई भी ले सकते हैं, मीन्स के जो Subspace की जो सेकंड कंडीशन में हमारे पास स्केलर होता है वो हम कोई भी ले सकते हैं। अब इधर अगर आपके पास वेक्टर, हम इसके अकॉर्डिंग वेक्टर कोई भी लेते हैं, जैसे चलें ये वाला यू वही ले लें जो मैंने पहले लिया हुआ है, टू माइनस वन और फाइव, लेकिन इसके लिए स्केलर पे हमारे पास कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप स्केलर चाहे पॉजिटिव ले लें या नेगेटिव ले लें, लेकिन स्केलर चले मैं इधर ले लेता हूँ, स्केलर मैंने ले लिया माइनस टू, स्केलर के क्योंकि हम वो स्केलर तो कोई भी ले सकते हैं, तो ये हमारी Definition में है ना कि स्केलर आप जो मर्जी लें और उस पर ये चीज़ आपकी होल्ड करनी चाहिए। तो इधर मैं के यू को चेक कर लेता हूँ, के यू की प्रोडक्ट क्या आ जाएगी, ये आ जाएगा minus two into two minus one and फाइव, इसको आप अंदर मल्टीप्लाई कर दें, ये आ जाएगा minus four, two and minus ten. तो स्टूडेंट्स इसमें देखें फर्स्ट एंट्री आपकी क्या आ गई, नेगेटिव, लेकिन हमारा जो डब्ल्यू सेट था वो हमें क्या कहता है, उसने वो हमें ये कह रहा है कि इसकी फर्स्ट एंट्री ऑलवेज क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव, लेकिन इधर इसकी फर्स्ट एंट्री क्या आ गई, नेगेटिव। तो दैट्स मीन कि ये के यू जो है हमारा ये इस डब्ल्यू को बिलोंग नहीं कर रहा, ठीक है। तो मीन्स के इसकी ये जो सेकंड कंडीशन है हमारे पास वो इधर फुलफिल नहीं कर रही है, सेकंड कंडीशन जो है वो हमारे पास इधर फेल हो गई है। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि ये डब्ल्यू जो है हमारे पास वो Subspace नहीं है, ठीक है। तो इधर आप इसको सिंपली लिख दें, hence W is not a subspace of R cube, ठीक है स्टूडेंट्स, बिकॉज इसकी इधर हमारे पास जो Subspace की सेकंड कंडीशन थी वो इधर फेल हो गई है स्केलर मल्टीप्लिकेशन वाली, तो इसीलिए इधर हम कह सकते हैं कि ये वाला जो डब्ल्यू है ये हमारा Subspace नहीं होगा, ठीक है स्टूडेंट। थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज़।